स्टार्ट करते हैं Biology in Human welfare के पार्ट नाइन से। इससे पहले के पार्ट में हमने पढ़ा था अबाउट डिजीजेस जो प्रोटोजोआ की वजह से होती है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे ऐसी डिजीज जो कि होती है हेलमिन्थीस की वजह से। क्या होता है डिटेल में देखेंगे, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है Ascaris. Just a minute. Ascaris the common round worm and Wuchereria the filarial worm. एक एस्कैरिस होता है, राउंड वॉर्म होता है, वुचेरिया भी है जो एक वॉर्म है, वो क्या है, हेलमिन्थीस कैटेगरी में आते हैं। देखो जैसे हमने बैक्टीरिया पढ़ा, वायरस पढ़ा, ये किसके अंदर आते हैं, हेलमिन्थीस कैटेगरी में आते हैं, जो कि पैथोजेनिक टू मेन है। Now if you remember pathogenic क्या था, हमने क्या पढ़ा था, सोचो जल्दी से सोचो, तीन चार सेकंड दे रही हूँ। हाँ, पैथोजेनिक होता है जो कि मैन, ह्यूमन के लिए हार्मफुल हो, ठीक है। तो ये जो हेलमिन्थीज हैं सारे के सारे हार्मफुल नहीं होते, but these are some of those helminthes which are known to be pathogenic to man. मतलब ऐसा माना जाता है कि ये ह्यूमन के लिए बहुत नुकसानदायक है, नुकसान देते हैं। Ascaris and intestinal parasite causes ascariasis, यानी कि एस्कैरिस जो होता है इंटेस्टाइनल पैरासाइट है जो कि इंटेस्टाइन में मिलता है। वो क्या करता है, उसकी वजह से एक डिजीज होती है जिसको बोलते हैं ascariasis. Symptoms of these disease include, now देखो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इस पूरी सीरीज में हमने जो डिजीज वाली है हमने पढ़ा कि ये बीमारी हुई किसकी वजह से हुई, ये पढ़ लिया। नाउ जो आपको याद रखना है कि अगर आपको कोई पूछ ले तो आपको बताना पड़ेगा कि सिम्टम्स क्या होंगे। नाउ सिम्टम्स मतलब जो चीज़ें उस टाइम पे दिखती हैं जब ये बीमारी होती है। इंटरनल ब्लीडिंग होने के चांसेस रहते हैं, मस्कुलर पेन, ठीक है, बहुत ज़्यादा बॉडी में पेन होता है, मसल्स में पेन होता है, फीवर होता है, anaemia and blockage of the intestinal passage, यानी कि जो इंटेस्टाइनल पैसेज है, इंटेस्टाइन है, वहां पे ब्लॉकेज हो सकती है। अब देखो एक चीज है, स्टार्टिंग में लिखा था कि ये क्या करता है, काफी पैथोजेनिक होता है, तो काफी इसके नेगेटिव इंपैक्ट होते हैं। The eggs of the parasites are excreted along with the feces of infected person which contaminate soil, water, plant etcetera. इसको थोड़ा सा डिटेल में समझा देती हूँ, हल्का सा इसको समझने के लिए वो चाहिए। देखो जब कोई इन्फेक्टेड पर्सन है, ठीक है, अभी तक हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि एक्सक्रीटा के साथ, बॉडी वेस्ट के साथ ये चीज़ निकल के आती है। तो क्या होता है, जो एक्सक्रीटा निकलता है उसके साथ जो पैरासाइट है ये, यानी कि एस्केरिस हो गया, विचेरिया हो गया, इसके ना क्या निकलते हैं, एग निकल जाते हैं। तो जब एक्सक्रीटा में ये एग निकल जाते हैं तो वो सॉइल को, वाटर को, प्लांट्स को कंटामिनेट कर देते हैं, गंदा कर देते हैं, ठीक है। A healthy person acquire this infection through contaminated water, vegetable, fruit, etc. एक हेल्दी पर्सन की बॉडी में ये इन्फेक्शन कहाँ से आएगा, सोचो।
एक हेल्दी पर्सन ने जो सेम चीज़ है, कुछ भी फैक्टर हो सकता है, हाउस फ्लाई हो सकता है, या फिर वो हेल्दी पर्सन किसी तरह ऐसे वाटर के टच में आया, उसने ऐसा वाटर कंज्यूम किया जो ऑलरेडी कंटेमिनेटेड था, तो हेल्दी पर्सन को ये इस तरह से पास ऑन हो जाता है। बट वेस्ट जो एग निकलता है वो इन्फेक्टेड पर्सन के एक्सक्रीटा बॉडी वेस्ट से निकलता है। तो ये जो हमने पढ़ा, this was all about Ascariasis. Now let's come to the next disease that is caused by Wuchereria. दो नाम भी लिखे हुए हैं, Wuchereria W bancrofti and W malayi. ठीक है, प्रोनाउंसिएशन ऊपर नीचे हो सकती है, you should feel comfortable in your pronunciation, so mine is like this. Now the filarial worm causes a slow developing chronic inflammation of the organs in which they live for many years. होता क्या है, जहाँ पे ये फाइलेरियल वॉर्म रहता है उसके क्या होता है, धीरे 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 क्या होता है, इन्फ्लेमेशन, पेन होना या फिर थोड़ा थोड़ा बॉडी में प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, वहाँ पे कुछ भी सिम्टम्स दिखने लगते हैं। इन्फ्लेमेशन का मतलब सूजन भी हो सकता है उस जगह पे, रेडनेस हो सकता है, या फिर क्या होता है थोड़ा थोड़ा पेन होने लग जाता है। और ये एकदम से नहीं होता, धीरे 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 जहाँ पे वो वॉर्म बहुत टाइम के लिए रहता है वहाँ पे ये धीरे धीरे डेवलप होना शुरू होता है। Usually the lymphatic vessel of the lower limb and the disease is called elephantiasis और Filariasis. Now Wuchereria की वजह से जो डिजीज होती है वहाँ पे ये कहाँ पे देखने को मिलती है, देखो सबसे पहले तो लिखा है लोअर लिम्ब, नीचे के बॉडी पार्ट्स में, ठीक है, बॉडी के ऊपर के पार्ट्स में कमी देखने को मिलता है, नीचे के लोअर लिम्स में जो भी नीचे पार्ट्स हैं वहाँ पे ये देखने को मिलता है, जो इसका अफेक्ट होता है। राइट में एक फोटो दी गई है, ठीक है, इसमें दिखाया गया है inflammation in one of the lower limbs due to elephantiasis. Knowledge के लिए चाहते हो तो गूगल कर सकते हो, फोटोज आएँगी थोड़ी ऐसी भी आएँगी कि शायद आपको सूट ना लगे, बट देख सकते हो, थोड़ा आपको दिख-, आपको नॉलेज हो जाएगी, हर डिजीज की देख सकते हो, नहीं भी देखोगे तो भी आप इससे आइडिया लगा सकते हो, ठीक है। तो ये लोअर लिम्ब में होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एलिफेंटाइसिस और Filariasis, राइट। ये समझ में आ गया। नाम में और उसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि कौन सा प्रोटोजोआ, कौन सा मतलब, अ, जो जिस पैथोजन है और उसकी बीमारी कौन सी है, ऐसा ना उल्टा लिख के आ जाओ। The genital organs are also often affected, resulting in gross deformities. देखो यहाँ पे भी आप देख रहे हो जो जेनिटल ऑर्गन्स होते हैं बॉडी के वो अफेक्ट हो जाते हैं। उन, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लेग्स पे असर पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैन में हम लोग बात करें पेनिस की या स्क्रोटम की, तो ये भी अफेक्टेड होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से ग्रॉस डिफॉर्मिटीज होती हैं, मतलब प्रॉपर शेप ही चेंज हो जाती है प्र-, जो भी बॉडी है। अब आप देखो ना एक नॉर्मल पर्सन की बॉडी और राइट में अगर आप फोटो देख पा रहे हो तो कितना डिफरेंस है, राइट। तो ये ग्रॉस डिफॉर्मिटीज हैं, परमानेंटली डैमेज भी हो जाता है। और ये जो पैथोजन है ये एक हेल्दी पर्सन में ट्रांसमिट होता है, कैसे? By the bite, bite of a female mosquito vector. यहाँ पे कोई मीडियम आपका आ, क्या कहते हैं एक्सक्रीटा वगैरह नहीं है। यहाँ पे एक हेल्दी इंडिविजुअल को कैसे हुआ, एक इन्फेक्टेड पर्सन को एक मॉस्किटो ने काटा और उसने वो एक हेल्दी इंडिविजुअल में डाल दी है डिजीज़। तो देख पा रहे हो कितना ज़्यादा मतलब डैमेज हो सकता है ये। और मच्छर, मच्छर भी एक बहुत बड़े दुश्मन है, मक्खियाँ तो हैं ही, मच्छर भी ऐसी चीज़ है जिनको अवॉइड करना चाहिए, बिकॉज ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक डिजीज़ है, एक तो परेशान करते हैं करते हैं, उसके अलावा जो डिजीज़ करते हैं वो अपने आप में प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। तो इसीलिए हमने देखा होगा जब बारिश का सीज़न होता है, गवर्नमेंट बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम चलाती हैं कि इसको हटाओ उसको हटाओ, पानी को इकट्ठा मत होने दो, and that is also good because आपको एट द एंड क्या चाहिए कि मच्छर ना ब्रीड करे, ठीक है। सो इस पार्ट में we studied about the helminthes and worms, जिसकी वजह से बीमारी होती है। एग्जाम्स में क्वेश्चन बनता है इस टॉपिक में से, ठीक है, आपको पढ़ना है और ऐसा नहीं सोचना कि ये हार्ड वर्ड्स हैं। Biology is लाइक पहली बार पढ़ोगे हार्ड लगेगी, दूसरी बार पढ़ोगे थोड़ी हार्ड लगेगी, थर्ड फोर्थ टाइम में बहुत ईजी लगेगी। तो ऐसा नहीं है कि एक बार में हार्ड लग रहा है। और अगर कहीं पे इन नाम को लिख के पेस्ट कर सकते हो तो बहुत अच्छा है। उससे क्या होगा, डेली डेली एक बार गो थ्रू करोगे तो you will be you know having a idea कि क्या क्या है बुक में, और एक महीने में तो सब याद हो ही जाएगा। लास्ट स्टेज के लिए नहीं छोड़ना है, इनको पढ़ना शुरू कर दो, ठीक है। तो ये हमारा Part 8 था Biology in Human welfare का। आई होप ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर और बेल बटन क्लिक कर लीजिए। उसके अलावा डायरेक्टली मेरे चैनल पे playlist या होम पेज पे जाइए, Biology सेक्शन के अंडर इलेवन ट्वेल्थ Biology अलग अलग playlist बनी हुई है, जो टॉपिक देखने का मन है वहाँ पे मिल जाएगा, उसको सेलेक्ट करके देख सकते हो। वरना इस पर्टिकुलर playlist का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहाँ भी आपको मिल जाएगा। Thank you so much.